पास कम कैपिटल होता है, वो अपने इस छोटे कैपिटल से बड़ा पैसा बनाने के चक्कर में जीरो हीरो ट्रेड को चार्ट पर ढूंढते हैं। लेकिन इनमें से कुछ ही ट्रेडर प्रॉफिट बनाते हैं तो बहुत बड़ी संख्या में ट्रेडर्स लॉस करते हैं। लेकिन यहाँ जो ट्रेडर प्रॉफिट में है, वो और जो लॉस में है, इन दोनों को मार्केट में एक्सपायरी के दिन किसी ऑप्शन का प्रीमियम एकदम से दस रुपए से बढ़कर कुछ ही समय में सौ तक कैसे पहुंच जाता है, या फिर इसके पीछे क्या कारण है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं होती। इसी कारणवश बहुत से ट्रेडर इसे गैम्बलिंग की तरह ट्रेड करते हुए इसे जीरो हीरो ट्रेड का नाम देते हैं। इसीलिए आज के इस वीडियो में हम ऑप्शन के प्रीमियम में होने वाले ब्लास्ट के पीछे क्या कारण है इसे जानने वाले हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले ऑप्शन के डेल्टा और गामा इन ग्रीक्स को समझना होगा। मान ले अगर निफ्टी 50 का स्पॉट प्राइस अभी 25,000 है और उसी समय इसी स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन का डेल्टा अभी 0.50 है, तो अगर यहाँ निफ्टी 50 100 पॉइंट से बढ़कर 25,100 हो जाता है तो इस कॉल ऑप्शन का प्रीमियम यहाँ 100 मल्टीप्लाइड बाय डेल्टा वैल्यू इतना बढ़ेगा, यानी कि 50 पॉइंट तक बढ़ेगा। मार्केट में अगर आपने ऑप्शन चेन को बारीकी से देखा होगा तो आपके समझ में आएगा कि out of the money options का डेल्टा वैल्यू हमेशा 0.00 से 0.50 के बीच में होता है। एट द मनी ऑप्शंस का डेल्टा वैल्यू 0.50 के आसपास का रहता है और इन द मनी ऑप्शंस का डेल्टा 0.50 से लेकर 1 तक रहता है। कॉल ऑप्शंस का डेल्टा पॉजिटिव और पुट ऑप्शंस का डेल्टा हमेशा नेगेटिव में काउंट किया जाता है। लेकिन क्या डेल्टा का वैल्यू हमेशा के लिए फिक्स होता है? इसका आंसर है नहीं, क्योंकि डेल्टा भी समय समय पर चेंज होता रहता है। अब इसके लिए गामा को आपको समझना होगा। अगर निफ्टी 50 के 25,000 के स्पॉट प्राइस में यहाँ 100 पॉइंट का चेंज आता है और इस स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन का डेल्टा वैल्यू अभी 0.50 है, साथ ही उसके गामा का वैल्यू अभी 0.0008 है, तो अगर निफ्टी यहाँ 100 पॉइंट बढ़ने से गामा का value 100 multiplied by gamma value, इस तरीके से गामा का वैल्यू बढ़ेगा और गामा बढ़ेगा तो डेल्टा का वैल्यू भी उसके साथ बढ़ेगा, जिससे ऑप्शन का प्रीमियम भी उसी तरीके से इंक्रीज होगा। अब ये कैलकुलेशन देखकर अगर आपको कंफ्यूजन हो रही है तो आपके लिए इसे थोड़ा सिंपल करके बताने की कोशिश करता हूं। यहाँ निफ्टी 100 पॉइंट बढ़ा है, इसलिए निफ्टी के 100 पॉइंट को गामा वैल्यू से गुना कर दे, यहाँ आपका आंसर आएगा 0.08। अब इसे डेल्टा के वैल्यू में प्लस कर दे, जिससे डेल्टा यहाँ 0.50 से बढ़कर 0.58 हो जाएगा। अब डेल्टा वैल्यू को आपके ऑप्शन के प्रीमियम में प्लस कर दे। साथ ही किसी ऑप्शन के प्रीमियम के बढ़ने या घटने के पीछे वेगा और थेटा का भी हाथ होता है। लेकिन अगर आप मेरी बात को मानते हैं तो आपको इनमें से किसी भी कैलकुलेशन को लाइव ट्रेडिंग में करने की कोई भी जरूरत नहीं है। एक ऑप्शन ट्रेडर होने।